हेलो बच्चों, तो Conversion formula क्या है CGPA to percentage, कैसे हमने अपनी graduation की Percentage निकालनी है और वही यूज़ होगी और वही सही तरीका है। तो 2015 जो Session है तब से लेके अब तक ये फॉर्मूला चल रहा है कि जो आपकी CGPA है उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 10 के साथ और हमारी जो Percentage है वो निकल जाएगी। जैसे अगर आपकी 9.2 CGPA है तो 92% है आपकी, 8.5 है तो 85 है। और 2022 का प्रूफ मैं दिखाती हूँ, मेरे पास DMC है 2022 की, तो आप देख सकते हो यहाँ पे पीछे लिखा होता है जो आपको देते हैं कॉलेज वाले DMC, उसके पीछे होता है ये। आप भी अपनी DMC के पीछे देखो, उसमें दिया होगा और ये ही Percentage यूज़ होगी, क्योंकि जब आप दूसरी यूनिवर्सिटी एडमिशन लेते हो तो वहाँ पे वही Percentage चलेगी आपकी। आपको जो है Conversion formula भी वहाँ पे बोला जाता है कि आर रिक्वायर्ड टू ब्रिंग। तो आपने जो आपकी DMC होती है इसके ये जो पेज होता है पिछला, इसको भी प्रिंट करवा देना। ये है आपका सबूत कि ये सिस्टम है हमारा। और दूसरी Percentage नहीं माननी है, जैसे आपके फर्स्ट ईयर में सेकंड थर्ड ईयर के सारे मार्क्स को कैलकुलेट किया 2400 में और फिर निकाली आपने Percentage, तो वो नहीं होगी आपकी Percentage, वो गलत होगी। ये आपकी सही Percentage है। इस तरीके से ही कहीं भी गलत Percentage मत लिखना अपनी। और इसी तरह पूरी ज़िंदगी इसी तरीके से हमारी Percentage होगी, वही मान्य होगी।